मेरे साष्टांग नमन, कोटि कोटि प्रणाम। सत्र की शुरुआत हम ईश प्रार्थना से करेंगे।
ईश हमें देते हैं सब कुछ, हम भी तो कुछ देना सीखे। जो कुछ हमें मिला है प्रभु से, वितरण उसका करना सीखे। हवा प्रकाश हमें मिलता है, मेघों से मिलता है पानी। यदि बदले में कुछ नहीं देते, इसे कहेंगे बेईमानी। इसीलिए दुख भोग रहे हैं, दुख को दूर भगाना सीखे।
ईश हमें देते हैं सब कुछ, हम भी तो कुछ देना सीखे।
तपती धरती पर पथिकों को पेड़ सदा देता है छाया। अपना फल भी स्वयं न खाकर जीवन उसने सफल बनाया। दसवां पहले प्रभु को देकर बाकी स्वयं बरतना सीखे।
ईश हमें देते हैं सब कुछ, हम भी तो कुछ देना सीखे।
मानव जीवन दुर्लभ है, हम इसको मल से रहित बनाए। खिले फूल खुशबू देते हैं, वैसे ही हम भी बन जाए। तप सेवा सुमिरन से जीवन प्रभु को अर्पित करना सीखे।
ईश हमें देते हैं सब कुछ, हम भी तो कुछ देना सीखे।
असत नहीं यह प्रभुमय दुनिया, और नहीं है यह दुखदाई। दिल दिमाग को सही दिशा दे तो बन सकती है सुखदाई। जन को प्रभु देते हैं सब कुछ, लेकिन जन तो बनना सीखे।
ईश हमें देते हैं सब कुछ, हम भी तो कुछ देना सीखे।
जो कुछ हमें मिला है प्रभु से, वितरण उसका करना सीखे।
ईश हमें देते हैं सब कुछ, हम भी तो कुछ देना सीखे।
हम भी तो कुछ देना सीखे, हम भी तो कुछ देना सीखे।
अभी तो आप सबको ये जो हम प्रार्थना करते हैं वो समझ में आ गई होगी, क्योंकि आपकी तपश्चर्या को काफी दिन हुए। अब यही प्रार्थना को अगर आत्मसात कर लोगे ना, तो जीवन में कोई भी सवाल नहीं रहेगा। परमात्मा ने हमें कितना दिया है, लेकिन हम बांटना नहीं चाहते हैं, सब अपने पास रखते हैं। जैसे कि यहाँ का अनुभव, जैसे दिलीप भाई ने सब में बांटा और आप सबको इधर लेके आए। हर साल, साल में दो बार लेके आते हैं। यानी कि वितरण उसका करना सीखो। जो कुछ आपको परमात्मा ने उसका वितरण करना सीखो। आप स्वस्थ हो जाते हो तो औरों को स्वस्थ होने के लिए यहाँ पे ले आइए। यहाँ से उत्तम आपको और कहीं भी ऐसी सेवा नहीं मिल सकती है। हम कहते हैं ये भोपाल एक ऐसा मंदिर है, आरोग्य मंदिर, कि यहाँ पे आके हर किसी को परिणाम मिलता है। आगे पीछे कुछ दिनों के बाद, लेकिन मिलेगा जरूर, क्योंकि यहाँ से जो भी आपको उपचार दिए जाते हैं वो पूरी भावना से देते हैं। आप और कहीं भी जाओगे ऐसा भाव आपको कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि हम सब जगह जा चुके हैं। यहाँ पे सेवा है, तप है और साथ में सुमिरन का भी संगम है। रोज हमको सुनते हो, लेकिन हमें ना पूज्य भाऊ जी को सुनने का मन करता है, क्योंकि उनके पास भी ज्ञान की गंगा है। और उनका लेक्चर भी अगर एक दिन रखा जाए तो सच में आपको बहुत मजा आएगा।
मेरा है तो तेरह तारीख को, तेरह तारीख को है। कल परसों मेरा स्कूलों में प्रोग्राम है, मैं आऊँगा नहीं, तेरह को है मेरा, आऊँगा।
हाँ, वो अनुभव सत्र में बोल रहे हैं।
हाँ, वो तो
<laughs> आधा घंटा है ना?
पंद्रह तारीख
हाँ। <laughs> नहीं।
मैं लेक्चरर नहीं हूँ बाबा,
<laughs>
आपकी नजर पड़ जाए वो भी काफी है। तेरह तारीख को आऊँगा ना, जितना घंटा बोलोगे बोलूँगा बाबा। क्या है ये स्कूल कॉलेज में मेरा पंद्रह तारीख तक बुक है, ऐसे नहीं, क्षमा चाहता हूँ।
वरना अभी भाऊ जी आ जाए, हम उधर आ जाते हैं।
और दीदी
<laughs> अच्छा।
बड़प्पन है,
अभी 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 आ जाइए,
बड़प्पन है ना, मर्यादा नहीं है, ये मर्यादा नहीं है।
अभी अभी थोड़ा।
दीदी से महान कोई और है जिन्होंने वो जीवन जी रहे हैं, तन मन सब झोंक दिया है उसने।
अरे बाबा नहीं।
घर छोड़ के आती है कि कहाँ कहाँ जाती ये मैं कहीं, मैं यहाँ से कहीं नहीं जाता, बिल्कुल नहीं। घर का ये ना बिल में चूहा घुसा रहता है ना, वैसे मैं भूत घुसा रहता हूँ अपनी कुटिया में। इसलिए कहाँ राजा भोज, कहाँ ये गंगू तेली। चलो माँ जी आज शुरू करिए, शुरू करिए।
तो सुमिरन हमारे जीवन में बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम कितना भी तप कर ले, कितनी भी सेवा कर ले, लेकिन जिनके जीवन में सुमिरन नहीं है उसकी तपश्चर्या अधूरी है। ये तीनों का समन्वय यानी ये त्रिवेणी संगम है। जो हम नदी में नहाने जाते हैं जहाँ त्रिवेणी संगम होता है और कहते हैं कि यहाँ पे अपने पाप धुलते हैं, लेकिन जीवन में अगर तप, सेवा और सुमिरन को हम आत्मसात करते हैं तो पाप हमारे त्रिवेणी संगम में बिना नहाए चले जाते हैं। जब भी आप तपश्चर्या करते हो तो आपको लगेगा खुद के अंदर कि आपके अंदर एक भगवान बैठा है। क्या घर पे आप ऐसी तपश्चर्या कर सकते हो? नहीं। किसी को कहा भी जाए ना कि अकेले अंगूर पे रहना है तो चक्कर खा के गिर जाता है कि नहीं भाई हम नहीं रह पाएंगे घर पे। लेकिन यहाँ पे आपको ऐसा माहौल दिया जाता है, तो वो माहौल का महात्म्य है, इस भूमि की ऑरा है और पूज्य भाऊ जी का आशीर्वाद है। तभी आप सब यहाँ पे इतनी कठिन तपश्चर्या कर पा रहे हो। ना नमक, ना कोई मसाला, केवल अंगूर और अंगूर का जूस, लेकिन फिर भी भूख का एहसास नहीं होता है। कल हम इतना घूमे सब, लेकिन फिर भी किसी को कोई तकलीफ नहीं हुई है इतना घूमने के बावजूद भी। कल हम ऑडिटोरियम गए जहाँ परमिता दीदी ने हमें इतना बताया, तो आपको नहीं लगता है कि हमें हमारी बेटियों को चाहे कुछ भी बने लेकिन नेचुरोपैथी का कोर्स जरूर करवाना चाहिए, क्योंकि जिस बेटी ने ये कोर्स किया है <clears throat> वो सच में अपने घर में कभी दवाई नहीं आने देगी। और इससे बड़ा आशीर्वाद और क्या हो सकता है कि आपके घर में कोई भी दवाई ना आए। लेकिन हमें इतने भी जड़ नहीं बनना है। इमरजेंसी में कभी भी एलोपैथी की या आयुर्वेद की या होम्योपैथी की ज़रूरत पड़ सकती है।
तो हमें इतना सोच भी नहीं रखना है कि नहीं हम तो एनडीएस करते हैं, <clears throat> हम तो दवाई हरगिज नहीं लेंगे। हो सके वहाँ तक <clears throat> नेचुरोपैथी से मिटाए, लेकिन कभी आवश्यकता हो तो आयुर्वेद का सहारा लेना भी पड़ता है। आयुर्वेदा गलत नहीं है, वो भी हमारे ऋषि मुनियों ने दिया हुआ है। होम्योपैथ भी गलत नहीं है, आपको जो भी सूट होता हो, लेकिन हो सके वहाँ तक एलोपैथ का सहारा ना ले। कभी एक्सीडेंट भी हो जाता है तो ऑर्थोपेडिक के पास जाना पड़ता है, लेकिन आराम से सब कुछ हील हो सकता है। ऐसा नहीं है कि आपको पेन किलर खानी पड़ती है। लेटेस्ट एक एग्जाम्पल, हम जब इधर आए उसके करीबन तीन दिन पहले हमारी बड़ी ननंद, सिस्टर इन लॉ, कम से कम सेवेंटी टू इयर्स की है, और रात को जैसे वॉशरूम जाने के लिए खड़े हो रहे थे और बेड से गिर गए, तो उनकी हड्डी टूट गई। एक दिन बहुत पेन हुआ, अस्पताल नहीं गए। हमने कहा ऐसे में जाना चाहिए। बोले हम पेन सहन नहीं कर सकते हैं। हमने बोला जो आप सहन नहीं कर पाते हो एक बार आप एक्सरे सोनोग्राफी करवाओ। वो अस्पताल गए और जब एक्सरे करवाया तब पता चली कि क्रैक हो गई है, और फिर डॉक्टर ने कहा कि आपको 21 दिन अब हिलना नहीं है, आराम करना है, और उनको पेन किलर दे दी और बोला आप खाना खा के दूध पी के ये पेन किलर लेना। एक दिन उन्होंने ऐसे किया, लेकिन बेड पे थे, दूध लिया, दवाई ली, और इतना गैस्ट्रिक ट्रबल, केवल एक ही दिन पेन किलर और जो हड्डियों की दवाई लेते हैं ना उनको पता है, वो बहुत डेंजरस होती है। उससे सीवियर एसिडिटी होती है, बॉडी पेन होता है, कब्ज होती है। तो उनको पेट साफ ही नहीं हुआ दूसरे दिन। फिर उनका फ़ोन आया, तब हम मातर में थे, हमारा सेमिनार चल रहा था। तो उनका फ़ोन आया कि हमें ना ये दर्द सहा नहीं जाता है, हमें आप भोपाल ले चलो। हमने कहा ऐसी हालत में हम आपको भोपाल कैसे ले जाएंगे, और आपका इलाज सोए सोए है, अभी हम इस हालत में आपको भोपाल नहीं ले जा सकते। किसी का भी फ़ोन आता है हमें, आधी रात को, कल रात को ग्यारह बजे उठाया, बोले हमें भोपाल आना है, यहाँ से कुछ जाता होगा हमें नहीं पता है, प्रवचन वगैरह।
तो हम जो आनंद मेला वगैरह खेलते हैं ना, कई लोगों के फोन आ रहे हैं, हमें आना है, आप लोग तो बहुत एंजॉय कर रहे हो। तो फिर हमने कहा हाँ, यहाँ पे हम थोड़े ना दवाई खाने आए हैं, हम तो यहाँ अपना मन का और तन का कचरा निकालने के लिए आए हैं। और खुशी क्या होती है, जीवन क्या होता है, कैसे जीना चाहिए, वो सीखने के लिए आए हैं। तो फिर बोले कि क्या अभी हम नहीं आ सकते हैं? हमने बोला अभी तो आधा कैंप हो चुका है, आप अगले सेमिनार में आइए। बोलते हैं आप जब होंगे तब हम आएंगे। हमने कहा ठीक है, हम आ जाएंगे, आप बोलोगे तो हम आ जाएंगे अगले महीने में। तो बोले ठीक है, अभी हम अगले महीने में आएंगे। क्या फिर भी आप ऐसे ही मौज करवाओगे? फिर हमने कहा ये तो हर बार हम आए या ना आए, गुलाब सर सबको मौज करवाते हैं, ऐसा नहीं है कि हमारा आना जरूरी है। तो बोले कि नहीं हमें आना है। कल चार पांच फोन आए और फिर हमने सोचा कि सबको अगर हमें Bhopal लाना है तो कुछ तो करना पड़ेगा, क्योंकि ये पवित्र भूमि में सबका आना जरूरी है, वरना जीवन का फेरा फेल है। जैसे कि कहते हैं ना कि कितनी भी यात्रा कर लो लेकिन पुष्कर न जाओ तो यात्रा अधूरी है। ठीक वैसे ही हम जिंदगी में आए हैं और सब जगह गए हैं, लेकिन ये Arogya Kendra की आपने मुलाकात नहीं ली है तो जीवन का फेरा फेल है। तो हमें आना ही होगा और सबको लाना ही होगा। हम बात कर रहे थे हमारी ननंद की। फिर हमने उनको कहा, जब उनको बहुत पेन हो रहा था, पांच दिनों तक पेट साफ नहीं हुआ, केवल एक दिन दवाई खाई थी, सोचिए आप। और फिर हमने उनको कहा कि अब आप बिल्कुल रॉ डाइट पे आ जाइए, आप केवल और केवल ग्रीन जूस, जो फलों के रस आपको पसंद हो, और या गाजर बीट का जूस, जो भी आपको पसंद हो, हो सके तो रसाहार, और रसाहार पे ना रह पाओ तो फ्रूट्स और सैलेड, केवल इतना ही लेना, पक्व कुछ भी मत लेना। तीन दिन लिया उन्होंने, पांच पांच आंवले का जूस दे रहे थे, फिर भी उनका पेट साफ नहीं हो रहा था, केवल एक दिन की दवाई का असर। फिर हमने कहा पांच आंवले से नहीं हो रहा है आपका पेट साफ, अब आप एक काम कीजिए, एक अनार लीजिए, उसको जिसका छिलका बाहर से अच्छा दिखता हो, एकदम साफ, ऊपर नीचे का फूल उड़ा दीजिए, अच्छे से धो लीजिए। पहले उसको दाने निकाल के उसकी छिलके और अंदर देख लीजिए कुछ खराब नहीं है। बाकी जो भी है छिलके के सहित, अंदर के जो वाइट डिवाइडर, डिवाइडर चिपके हैं उसके सहित, पूरा एक अनार और एक अनार के दाने सब मिला के आप इतना सा जूस ले लो।
बोले इससे तो हमें कॉन्स्टिपेशन नहीं हो जाएगा? हमने बोला नहीं, ये अनार और उसका छिलका आपका कैसा भी कॉन्स्टिपेशन तोड़ता है। तो फिर उन्होंने वो जूस पिया छिलके के सहित, थोड़ा कड़वा लगता है। हमने कहा ना पी पाओ तो फिर थोड़ा शहद डाल देना, अगर ना डालो तो ज़्यादा अच्छा है। बोले कोई बात नहीं, हम ऊपर से पी लेंगे। और उन्होंने ऐसे एक अनार का पिया, फिर भी असर नहीं, दो अनार का पिलाया छिलके के सहित। फिर उनको अंदर से क्या कचरा निकला है, क्या कचरा निकला है, बिना पेन किलर सारा बॉडी पेन गायब। और अभी वो केवल जैसे कि ग्रीन जूस तो रो, रोजाना लेते हैं, और नारियल का दूध और इलायची केला, बहुत कैल्शियम है, अंकुरित अल्फाल्फा सीड उतना जो सैलेड में लेते हैं एक मुट्ठी भर, और सहजन की फली के पत्ते रोज ग्रीन जूस में अचूक डालते हैं, कड़ी पत्ता वगैरह। तीन दिन में तो जब डॉक्टर ने कहा था कि 21 दिन आपको सब कुछ बेड पे करना है, यानी कि आपकी जो भी कुदरती प्रक्रिया है वो भी आप टब में, टब लेके करेंगे, जाएंगे नहीं। लेकिन तीसरे ही दिन, रॉ डाइट के तीसरे ही दिन वो खुद अपने बेड से बाथरूम तक जा रही है। अब आप सोचिए, कहाँ 21 दिन और कहाँ 3 दिन। अभी हमने उनको भी केवल अंगूर पे ले लिया है, केवल ऑर्गेनिक अंगूर और कुछ भी नहीं। आज उसका भी उनका दूसरा दिन है। हमने कहा अब कैसा लग रहा है? बोले एकदम लाइट फील कर रहे हैं, क्योंकि हल्कापन बॉडी में जिनके भी आ जाता है तो ये भी हल्का हो जाता है। यहाँ पे कोई वजन नहीं रहता है, भार नहीं रहता है। आपके विचारों में कुछ बदलाव आया? आएगा। गुस्सा भी चला जाएगा, आप देखना, क्योंकि ये आहार का प्रभाव है। और ये जो जब भी हम एकाहार करते हैं ना, तब हम तन और मन दोनों से फ्री हो जाते हैं। 3 दिन मुश्किल होती है, जैसे कि ज्यादा भूख लगती है और कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, लेकिन चौथे दिन से हमारा मन, अगर आपने उसको कमांड दे दिया है कि आपको किस दिन या 45 डेज केवल ये अंगूर पे रहना है, तो देखना आप रह पाओगे। एक भैया है जो बहुत अच्छा डांस करते हैं, वो ना कल हमें बोल रहे थे कि हम ना 45 डेज करेंगे। कल रात को हमें बता रहे थे, बस आ, आप हमें अंगूर की व्यवस्था कर देना, बाकी हम कुछ भी कर सकते हैं। हाँ ये रहे।
अच्छा। अच्छा, बहुत अच्छा। <laughs> ये देखिए आप, ये होता है मनोबल, आत्मबल। क्योंकि जिसका भी मनोबल इतना मजबूत हो ना, उसको दुनिया का कोई भी रोग छू नहीं सकता है। क्योंकि मुझे नहीं पता ये क्या लेके आए हैं, केवल इतना पता है कि बस थोड़ा सा वेट ज्यादा है, वो तो उनका कम हो ही जाएगा। लेकिन आप देखना ये दोबारा जब इधर आएंगे आप नहीं पहचान पाओगे। हाँ, क्योंकि ये बिल्कुल स्लिम ट्रिम होके आएंगे और 25 साल छोटे होके आएंगे, आप देखना। हाँ, अंगूर पे जिन्होंने भी कायाकल्प किया था, अमेरिका में एक नीपाबेन करके थे, उन्होंने किया था करीबन 100 डेज का, उनको बाल काले आने लगे थे, क्योंकि वहां पे तो अंगूर मिलती है और ऑर्गेनिक ही मिलती है। वहां पे उन्होंने 100 डेज तक ये कल्प किया था और उनके सच में बाल नए आए थे, जो उनकी डाढ़ गिर गई थी वो भी आ गई थी। और इतना बदलाव, वो बोले कि पहले मेरी स्किन ऐसे लटक गई थी पहले 2 महीने में, लेकिन फिर जो रिनोवेशन हुआ, बोले इतनी स्किन भी टाइट हो गई जैसे एक युवान लड़की होती है, 18 साल की बेटी की तरह उसकी स्किन हो गई, उसके बाल हो गए एकदम शाइनी, और बाल भी जो छोटे-छोटे थे यहाँ तक आ गए। आप सोचिए 6 महीने में तो उसका ऐसा कायाकल्प हुआ, आज भी वो कहीं भी जाते हैं न, ये मध्यम मार्ग अपनाते हैं, एक टाइम कच्चा एक टाइम पक्का। हम ये पक्के की बात इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि आपकी अभी तपश्चर्या चल रही है, लेकिन लास्ट लेक्चर में हम आपको कहेंगे कि ये पूरा जीवन हमें साधु की तरह थोड़े ना जीना है। जब आपका गोल पूरा हो जाए फिर हम आपको एक वक्त सब कुछ खाने की छूट देंगे। ऐसा नहीं है कि पूरा जीवन बस ऐसे साधु बन के जीना है, आप सब कुछ खा सकोगे, लेकिन एक बार निरोग हो जाओ। फिर आपको जैसे रमेश सर समझाते हैं ना कि जब खाने में कोई भूल कर दी तो फिर उपवास कर लो, है ना? और ज्यादा भूल कर लिए तो दूसरे दिन भी आप रसाहार और फलाहार कर लो और एनिमा कर लो, आपका खाता सरभर हो जाएगा। लेकिन जब तक परिणाम ना मिले आपको इस पे ही लगे रहना पड़ेगा।
शुगर ज़्यादा भी आता है तो भी चिंता मत करना, क्योंकि केवल आप अंगूर पे हो तो आपको कुछ भी नहीं होने वाला है। ज़्यादा आए कम आए, लेकिन आपके बॉडी में क्या असर हो रहा है वो बताइए। अगर आपको कोई तकलीफ हो रही है, जैसे हाथ पैर पानी पानी हो जाते हैं, चक्कर आता है, या फिर आपको अनइजीनेस महसूस होती है, कुछ भी आपको होता है तो आप चेक करवाइए, वरना चेक करवाने की भी ज़रूरत नहीं। क्योंकि रोज़ रोज़ चेक करवाते हैं ना तो फिर इधर असर होता है, ज़्यादा आया कम आया, करवाने का ही नहीं। अपने आप आप देखना पाँच दिन में सब कुछ ठिकाने आ जाएगा, क्योंकि कम से कम पाँच दिन तो देने पड़ते हैं ना उसको सेट होने में, एक नया आहार दे रहे हो तो वो सेट हो जाता है। यहाँ पे आपको केवल एग्जाम्पल करवाया जा रहा है। अब आप घर पे जाके, जैसे यहाँ पे यहाँ का जो प्रोटोकॉल है वहाँ वैसे आप फॉलो करोगे, लेकिन घर पे जाके आपको करना है तो अभी समझो अप्रैल का फर्स्ट वीक, शायद 8 से 10 अप्रैल तक ये ऑर्गेनिक अंगूर मिलने वाले हैं, फिर नहीं मिलेंगे, तो 21 दिन का कल्प आप घर पे जाके भी कर सकते हो। और किसी को ऐसा लगे कि नहीं घर पे जाके हमारा नहीं होगा, तो फिर बाद में हमारा एक कैंप और मातर में नवरात्रि कैंप लग ही रहा है 22 से 29 का, तो वो नवरात्रि कैंप में भी हम ऑर्गेनिक अंगूर और रसाहार फलाहार दोनों, जिसमें जो बोलेंगे वो करवाएंगे। तो आप कहीं भी ऐसी तपश्चर्या कर सकते हो, घर पे भी कर सकते हो, हम ये नहीं कहते कि घर पे नहीं कर सकते हो। अब ये तपश्चर्या के दौरान आपको कोई बाधा आ जाए, यानी कि आपको ऐसा लगे कि हमारा शुगर बहुत आ रहा है और आप माप रहे हो और आपके माइंड को संतुष्टि नहीं मिल रही है, तो आप अपनी दवाई का सेवन नहीं करना चाहिए, लेकिन कर भी सकते हो। जैसे कि एक्सेस आ रहा है तो आप दवाई का थोड़ा कम डोज ले भी सकते हो, लेकिन ये केवल शुगर वाले के लिए है, बाकी किसी को कोई दवाई लेने की जरूरत नहीं है। आप देखिए शुगर भी ज़्यादातर लोगों का तो कंट्रोल में आ ही जाता है, लेकिन किसी-किसी का ऐसा होता है कि थोड़ी देर लगती है, लेकिन आता जरूर है। अब बीपी सबका कैसा है? ब्लड प्रेशर नॉर्मल आ गया बिना दवाई का?
सबका आ गया। तो ये ऐसा नहीं है कि केवल अंगूर पे ही बीपी नॉर्मल आता है। रॉ डाइट जो करते हैं ना, उनको भी बीपी नॉर्मल आ ही जाता है, लेकिन अंगूर पे जरा फास्ट आता है। ये अंगूर जब हम खाते हैं, उसका जूस पीते हैं, तो उसके ऊपर हमें पानी कभी नहीं पीना चाहिए। तुरंत एक घंटे तक हमें पानी नहीं पीना चाहिए, क्योंकि हमारा जो पाचन तंत्र है वो मंद हो जाता है ऊपर पानी पीने से। ये अंगूर आपका खुराक है। जब भी हम पक्व भोजन भी खाते हैं तो आपको पता है कि पक्व भोजन खाने के बाद भी तुरंत हम पानी नहीं पीते हैं, क्योंकि जब हम गर्म खाना खाते हैं और ऊपर ठंडा पानी पीते हैं तो ये गलत करते हैं, हमारी पाचन शक्ति मंद हो जाती है। तो कभी भी हम कुछ भी भोजन करते हैं, कच्चा या पक्का, हो सके वहां तक आप ये पानी अगर एक घंटे तक नहीं पीते हो तो देखना आपने जो भी चबा चबा के खाया है उसी से आपका पेट करीबन दो घंटे में साफ हो जाएगा। आंवला ऐसी रेचक चीज है कि किसी को भी बीच में अगर कब्ज भी हो जाती है, क्योंकि किसी ने ज्यादा मेडिसिन खाई है, एंटीबायोटिक्स वगैरह खाए हैं और अपने आप कुदरती तरीके से पेट साफ नहीं होता है, तो आप एनिमा तो कर ही सकते हैं, लेकिन आपका कल्प जब पूरा होता है तब आपको, जैसे आप ग्रीन जूस ये पहला हफ्ता आप लोगे, फिर दूसरे हफ्ते जब आप घर पे जाओगे तब आप ग्रीन जूस सेवन ना करके अकेले अंगूर लोगे तो भी चलेगा। जब भी भूख लगी अंगूर खा लिए, वॉच नहीं देखनी है, एक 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 चबा के, जब भी चाहा अंगूर का जूस बना के पी लिया, तो ऐसे आप कर सकते हो। फिर आप रिवर्स करोगे। ठीक वैसे ही अब आपको आगे का डाइट कैसे करना है, तो जिन्होंने 21 दिन पूरे किए उनको पिछले तीन-तीन दिन के एक आहार करने होंगे। देखिए ये 21 दिन में किसी को भी पंप लेना पड़ता है, दमा, अस्थमा या जो भी प्रॉब्लम है, आपके सारे प्रॉब्लम चले जाएंगे। सांस की कोई भी बीमारी नहीं रहेगी अगर ऑर्गेनिक अंगूर है तो।
क्योंकि वो अंगूर में हमने परिणाम अच्छा नहीं पाया है, इसलिए हम बार-बार बोल रहे हैं। तो आपके पास अवेलेबल हो तो ही अंगूर पे करना, वरना मल्टी करना। मल्टी में आप वो अंगूर खा सकते हैं क्योंकि तब हम थोड़ा सा ही खाते हैं, ऐसा नहीं कि केवल अंगूर खाते हैं। तो तब आप तीन-तीन दिन का छोड़ने के बाद 21 दिन यानी कि 22वें दिन से, जैसे कि आप 3 दिन संतरा ले लिए, 3 दिन मौसम्बी ले लिए, 3 दिन वाटरमेलन ले लिए, जो चीज़ खा सकते हैं और उसका जूस भी पी सकते हैं। एक आहार केवल तीन-तीन दिन का, आपके 30 दिन पूरे हो जाएंगे, 30 डेज। फिर आप विविध रसाहार, फलाहार कर सकते हैं जिसमें से रस निचोड़ा जाए, यानी कि दल वाले फल नहीं खा सकते हैं तुरंत तुरंत। केला है, एप्पल है, वो सब दल वाले हैं। उसको र, जैसे कि एप्पल का जूस निकालना है तो जूसर में या मिक्सी में डालना पड़ता है, लेकिन आप हाथ से दबाओ वो चीज जिसमें से रस निकलता है वो आप ले सकते हैं। फिर आप नींबू पानी, नारियल पानी, गन्ने का जूस, संतरा, मौसम्बी, पाइनएप्पल, ये सारे जूस आप ले सकते हो, विविध, आपको जो भी मन चाहा, लेकिन ग्रीन जूस कंपलसरी आंवले के साथ। और बाद में आप आहिस्ता आहिस्ता रसीले फल चालू कीजिए, यानी कि संतरा का जूस पीते हो वो चूस भी सकते हैं ना, टमाटर भी खा सकते हैं क्योंकि वो भी रस वाला होता है। आहिस्ता आहिस्ता फिर आप जैसे खीरा है, गाजर है, जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो सलाद के स्वरूप में चटनी के साथ खाना। चटनी अवश्य चाहिए क्योंकि चटनी से आपको स्वाद बनेगा और स्वाद से आप कोई भी चीज खाओगे, उसमें कच्ची भिंडी भी डुबो के खाओगे, उसमें जो शुगर वाले पेशेंट है वो कच्ची भिंडी अवश्य खाए। जब भी शुगर ज्यादा आता है शुरुआत में, तो आप ग्रीन जूस के बजाय करेले का जूस भी पी सकते हैं या ककड़ी, करेला, टमाटर का जूस भी पी सकते हैं। दिन की शुरुआत उससे भी कर सकते हैं। जब कंट्रोल में आ जाए फिर आप ये एक आहार कर सकते हैं। जैसे अभी आप छोड़ने की तरफ है, अब आपका कच्चा यानी कि ये रसीले फल से दल वाले फल, फिर अभी आप एप्पल, केला, वो सब ले सकेंगे। साथ में आप नारियल के दूध का सेवन कर सकेंगे। दूध का ऑप्शन तो देंगे ना, क्योंकि जब आप एक दूध छोड़ रहे हो तो अब वनस्पति जन्य दूध पिएंगे, तो उसमें नारियल का दूध, बादाम का दूध, हेज़लनट का दूध, वो सब वनस्पति जन्य दूध आप पी सकते हो। हम जो बोल रहे हैं ना, मेडिसिनल डाइट आज हम देने वाले थे, लेकिन कुरियर में जो चीज़ आने वाली है वो होली की वजह से इंदौर तक आ गई थी कल, लेकिन भोपाल तक नहीं पहुंची थी। आज आ गई है, लेकिन अभी ट्रांसपोर्ट खुला नहीं है यूनाइटेड। मेरे पतिदेव लेने गए लेकिन वापस आए, खुला नहीं है। वरना आज हम आपको वो चीज़ों को बता के मेडिसिनल डाइट बताते कि ये आपको ऐसे लेना है। तो हम कल ले लेंगे वो सेशन। आज हम ये डाइट बता दे और उसके बाद आप बोलो तो माँ स्पेशल बता दे, क्योंकि शायद हमारा लेक्चर कल के दिन ही है। तो आप बोलो तो बच्चे की परवरिश और घर वालों की परवरिश कैसे करनी है, ये डाइट के बाद हम बता देंगे, या फिर हम मेडिसिनल डाइट बता देंगे। आप जैसे भी बोलोगे ठीक है, हम कर देंगे, आप जैसे कहोगे। तो अभी आप दल वाले फल ले रहे हो और उसके साथ अब नारियल का दूध, उसमें बनाई हुई स्मूदी, यानी कि स्मूदी से पेट भरता है, लेकिन ध्यान रहे केला जिनका भी वेट ज़्यादा है वो लोग केला क्रश नहीं करेंगे। जो पतले हैं वो केला नारियल के दूध में क्रश करके ले सकते, क्योंकि क्रश करने से वेट बढ़ता है और ऐसे ही खाने से वेट नहीं बढ़ेगा। ये दोनों में फर्क है। तो आपको कोई भी स्मूदी को मीठा करना है तो हल्का सा शहद डाल दीजिए या चार पांच खजूर भिगा के डाल दीजिए। हाँ, चलता है, ये सब चलता है, क्योंकि ये सब आप नेचुरल ले रहे हो। और आप एकाहार के बाद जब भी आप ये डाइट पे जाते हो, रॉ डाइट पे, आप देखिए, क्योंकि अभी आप केवल रॉ पे हो, हमने आपको पक्व पे नहीं चढ़ाया है, केवल रॉ पे हो। तीस दिन पूरे हुए थे और पंद्रह दिन आप कंप्लीट रॉ पे हो, यानी फोर्टी फाइव डेज कंप्लीट हो गए। यूं नहीं, यूं, हाँ, फिर ये 45 डेज कंप्लीट हुए, यानी हमें जो चाहिए था वो मिल गया कि आपका रॉ डाइट हम चाहते थे कि हम कैसे भी करके डेढ़ महीने तक करवाए, वो हो गया। बस अब आपका जो फ्लक्चुएशन है शुगर में वो चला गया होगा। रोजाना चेक मत करना, करना चार पांच दिन में, हफ्ते में एक बार। कुछ तकलीफ हो तो ही चेक करना, वरना वो भी जरूरत नहीं है। लेकिन ज्यादा छूट-छाट मत लेना। ये नहीं कि आप एक्सेस बस लेते ही रहो, लेते ही रहो पूरा दिन। कुछ भी लो, लेकिन लेने के बाद उसको दो घंटे का, कम से कम दो घंटे का वक्त दो हजम होने के लिए, क्योंकि एक बार तो आपने पेट भर के खाया है, फिर पूरा दिन आपका जी केवल खाने में लगा रहे तो आप नहीं कर पाओगे। ये गलत है। पेट भर के खा लिया, फिर आपको बहुत ऐसा लगता है तो बाद में तो आप मुखवास खा सकते हैं, इलायची खा सकते हैं, आप थोड़ा सा कच्चा जीरा चबा सकते हैं, क्योंकि कच्चा जीरा उसमें बहुत कैल्शियम है, तो वो खाने से भी कई लोगों के कैंसर तक गए हैं। हाँ, सेल चेंज हो जाते हैं कच्चा जीरा चबाने से। पीपल के पत्ते, वो भी कुने कुने पांच चबाते हैं ना, ये नी रिप्लेसमेंट बंद रहता है। ये सब मेडिसिन है, आपकी नेचुरल मेडिसिन। तो जब भी आप ये 45 डेज कंप्लीट करते हो, ये सब आप जब ये रॉ डाइट शुरू करते हो तो बीच-बीच में आप ये सब शुरू कर सकते हो। जिनको कोई मसाले की आदत है, क्योंकि सौराष्ट्र से काफी लोग आए हैं और सौराष्ट्र में लोग मसाले ज्यादा खाते हैं, मावा वगैरह। हाँ, तो फिर अगर किसी को आदत है तो आप अपने मुखवास में अजवाइन डाल दें, आपकी इच्छा, ये जो आपकी आदत है ना, वो चली जाएगी। और मुखवास भी कैसा बनाना है, हेल्दी, उसमें फ्लैक्सीड यानी अलसी, तिल, काले या सफेद तिल, sunflower seed, pumpkin seed, watermelon seed, यानी ये एक रॉयल मुखवास होगा। उसमें ओमेगा थ्री है ये सब सीड में, तो ये सब सीड, उसमें आप थोड़ी सी अजवाइन की दाल या अजवाइन डाल दो।
वो चलेगा सेका हुआ। उसमें आप हल्का सा हल्दी और जरा सा सेंधा नमक डाल के, जैसे हम नहीं सौंफ को सेकते हैं, आ, नमक लगा के, जरा सा हल्दी लगा के, तो वैसे आप सेक के भी ये मुखवास तैयार कीजिए। और जब भी आपको ऐसा लगे कि आपको बहुत भूख लगती है, थोड़ा सा मुखवास मुंह में डाल दीजिए और उसको बहुत चबाइए, आपकी भूख कम हो जाएगी। या आंवला मुंह में रखिए, जो हम आंवला नहीं पानी में डाल के ऐसे उसको छेद करके फॉक से हल्दी और नमक के पानी में डालते हैं और नहीं उसको ऐसे खाते हैं हम, गुजरात में तो ऐसे करते हैं। हाँ हाँ, सूखा आंवला, हाँ, वो भी आप खा सकते हो, क्योंकि भूख को मिटाने के काफी इलाज है। तो ऐसे मुखवास आप अपने मुंह में थोड़ा रखिए या एक इलायची रख दीजिए और उसको चूसिए, तो आपकी भूख देखना आपको कम हो जाएगा, आपका क्रेविंग है ना वो कम हो जाएगा। और ये सब सेहत के लिए भी अच्छा है। किसी को खांसी बहुत रहती है तो आप एक लवंग रख सकते हैं मुंह में, केवल चूसना है। काली मिर्च भी एक साबुत मुंह में रख सकते हैं, चूस सकते हैं, जो आपको सूट करे वो, लेकिन आपको अपनी भूख को कंट्रोल करना है। और ऐसे आप जब मुखवास लेते हो, आपकी भूख को आप कंट्रोल कर पाओगे। फिर आहिस्ता आहिस्ता अब आप जाओगे, अगर जिनको ज्यादा तकलीफ है यानी कि कैंसर की बीमारी है, वो लोग डेढ़ महीने में ठीक नहीं होंगे। वो लोग और तपश्चर्या जारी रखेंगे, यानी उनका डाइट आप फोन करना, हम आपको फोन पे डाइट दे देंगे, क्योंकि आप किस डाइट पे चल रहे हो उससे किस में हमें कन्वर्ट करना है सीजन के हिसाब से, वो हम आपको बताएंगे। क्योंकि कैंसर पेशेंट के लिए चातुर्मास कंपलसरी है, तो उनको ये मन बना लेना है कि आपको करीबन चार से छः महीने तक पक्व भोजन नहीं लेना है। फिर जब आप एक वक्त के भोजन पे जाते हो, तब आपको यहाँ पे जैसा भोजन दिया जाता है आईपीडी में, ऐसा भोजन आहिस्ता आहिस्ता शुरू करना है। जैसे कि सूप, उसमें ड्रमस्टिक यानी सहजन की फली, वो अवश्य लेनी है। आप देखना आपका नी रिप्लेसमेंट बंद रहेगा।
सहजन की फली का सूप शाम को। आप जो भी सूप बनाए ना, उसमें सहजन की फली एक व्यक्ति को कम से कम दो चाहिए। मुनगा, <clears throat> ड्रमस्टिक, सरगवा, सरगवा, ड्रमस्टिक, क्योंकि अभी एक भाई साहब अशोक भाई करके सिंधी ही है शायद, बम्बई में है। दिवाली के बाद उनका फोन आया था कि उनको पैरालिटिक अटैक आया था। पहले उन्होंने ये सिस्टम किया था, अपना डायबिटीज मिटा दिया था, और फिर उन्होंने क्या किया पता है? खाना शुरू कर दिया और दवाई शुरू नहीं की। बोले हमने तो एनडीएस किया हुआ है ना, किया हुआ है, करते नहीं थे। अब लोग ऐसा सोचते हैं कि एक कैंप कर लिया जैसे कि हमारा शरीर वज्र का हो गया। ऐसा मत समझना, ये गलती कभी मत करना। लोग ऐसा सोचते हैं कि हमने बस एक बार कल्प कर लिया, अभी तो हम कुछ भी कचरा खा सकते हैं। ये गलत है। संयम तो बरतना है। उन्होंने एक बार कैंप कर लिया, डायबिटीज मिटा दिया, कुछ तीन चार महीने किया होगा और उनका डायबिटीज बिल्कुल, उनका इंसुलिन जो तीन टाइम लेते थे वो बंद हो गया था। और फिर डॉक्टर को जब दिखाया तो डॉक्टर बोले आप जो भी आहार लेते हो वो अभी चालू रखिए, आपके रिजल्ट बहुत अच्छे हैं, अब आपको जिस कंपनी की दवाई लेती हो लेते हो वो ही लेने की जरूरत है। तब उन्होंने बताया कि डॉक्टर साहब हम कोई दवाई लेते ही नहीं है, हम तो ये सिस्टम फॉलो कर रहे हैं। तो बोले कि जो भी कर रहे हो ये आप चालू रख सकते हो, लेकिन अगर आप ये छोड़ो तो फिर आप दिखाने जरूर आना। और उन्होंने भूल कर दी, दिखाने नहीं गए। और फिर दिवाली आई, बेफाम मिठाई खाई दूध वाली, और फिर शुगर तो जो एक बार आ चुका है वो आप सिस्टम में नहीं रहोगे, यानी कि नेचुरोपैथी आप फॉलो नहीं करोगे। छूट-छाट कभी-कभी लेते हैं, लेकिन छूट-छाट के बाद फिर तपश्चर्या भी करनी पड़ती है। लेकिन एक बार जो आपके खून में आ चुका है उसको साफ हम ये डिटॉक्स कैंप में करते हैं और फिर भी हम ये घर पे जाके भी चालू रखते हैं। लेकिन जब आप ज्यादा छूट-छाट लेते हो और दवाई नहीं लेते हो तो ये भूल करते हो, वो वापस आ जाएगा।
क्योंकि ये आपके रोग रूपी मेहमान को आपका एड्रेस पता है कि यहाँ पे हमें जगह मिलने वाली है। तो वो मेहमान वापस भी आ सकता है जब आप भूल करते हो। उनका जो उन्होंने दिवाली पे बहुत मिठाई खाई, बहुत मिठाई खाई, दूध वाली बाहर की, ये Arogya Kendra की मिठाई खाते ना तो कुछ नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे तो नेचुरल मिठाई मिलती है, उससे कुछ नहीं, नेचुरल से नहीं होता है। मिठाई खा सकते हो, खजूर की मिठाई जैसे यहाँ पे मिलती है, तिल की, मूंगफली की, उस मिठाई से कुछ नहीं होता, क्योंकि उसमें तो केवल खजूर और शहद होता है, वो तो नेचुरल है। हम भी घर में बनाते हैं, आप भी बना सकते हो। रेसिपी बुक में सबको ही मिठाई आती है, नारियल के लड्डू, खजूर के लड्डू, बहुत मिठाई बनती है नेचुरल। तो उन्होंने तो बाहर की मिठाई खाई और शुगर पता है कितना हो गया था? साढ़े छह सौ से ऊपर। सोचिए आप, हम तो सोच के भी चकरा जाए। फिर उनको पैरालिटिक अटैक हुआ, चलना फिरना बिल्कुल बंद, गिर गए, बेहोश हो गए। तब उनको जब अस्पताल ले गए, चेक करवाया, तब पता चला कि उनको इतना शुगर है और ना कोई दवाई ले रहे हैं और ना ही कोई प्रथा कर रहे हैं। और फिर उनका मुंह टेढ़ा, बोलना बंद, चलना बंद, बिल्कुल बेड पे आ गए। उनकी बीवी का फोन आया, दीदी हमसे भूल हो गई है, हमने ये आपका कहा किया था तब ये बिल्कुल ठीक थे, और फिर इन्होंने सब मर्यादा तोड़ के और वो खाने पीने लगे और दवाई भी नहीं ली, तो आज उनका हाल ऐसा है कि वो अभी वो फोन पे भी बात नहीं कर सकते, हम क्या करें। तब हमने उनको तीन दिन के निर्जल उपवास करवाए और केवल एनीमा चालू रखा दिन में चार बार। और फिर वो खुद हाथ पैर हिलाने लगे। जो पैरालिटिक उनका एक साइड हुआ था, लेफ्ट साइड, वो थोड़ा ऐसे ठीक हुआ, उनकी उंगलियों में थोड़ी जान आई। इतना स्ट्रिक्ट करवाया कि उनका छह महीने अभी ये महीने में पूरे हो जाएंगे। अभी वो बिल्कुल स्वस्थ है, बिना दवाई के उनका पैरालिसिस चला गया है। जो लाठी से चल, यानी कि फिर वो आहिस्ता आहिस्ता बाद में लाठी से भी चलने लगे थे। आहिस्ता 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 आहिस्ता, यानी कि पांचवे साढ़े पांच महीने के बाद हमने उनको कहा अब आप ड्रमस्टिक का सूप शुरू कर सकते हैं।
पहले एक से शुरू करवाया, तीन चार यानी कि ढाई सौ ग्राम तक ले गए, रोजाना पिलाते थे और अंकुरित अल्फाल्फा सीड खिलाते थे। हफ्ते भर का साथ में अंकुरित करना है और आपको वो रोजाना एक मुट्ठी खाना है। आपको देखना कोई भी बॉडी पेन नहीं होगा, सारे बॉडी पेन उससे चले जाते हैं। उसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम हम लाए हैं, हम आपको दिखाएंगे। छोटे-छोटे उसके सीड होते हैं और वो अंकुरित होते हैं। उसको अंकुरित होने में थोड़ी देर लगती है, डेढ़ दिन लगता है। लेकिन वो खाने से वो भैया का पैरालिसिस, हमने उनको लहसुन भी दिया था। लहसुन पैरालिसिस का मुख्य इलाज है, क्योंकि वो खून को पतला करता है, साफ करता है और ब्लड का सर्कुलेशन ऊपर से नीचे तक अच्छे से करता है। कहीं भी छोटी सी गठान हो तो उसको पिघला देता है। विटामिन सी और लहसुन, ये दो चाहिए। हमने उनको जो मेडिसिनल डाइट दिया था, हर हफ्ते उनका फोन आता था और हम उनको बोलते थे। आहिस्ता आहिस्ता उनकी मूवमेंट वापस आने लगी, मुंह सीधा हो गया। करीबन 21 दिन में उनका मुंह जो टेढ़ा हो गया था वो सीधा हो गया। जो बोल नहीं पाते थे, अंदर से आवाज आने लगी, वो बोलने लगे। आप चाहोगे तो अगर मुझको उनका नंबर मिला तो हम कल उनका अनुभव भी आपको खुद वो बताएंगे। तो ऐसे आप, हमारे पास ऐसे कई अनुभव है कि हम आपको ऐसे फोन पे सुना सकते हैं उनको लेके। उनका पैरालिसिस ठीक हो गया, वो बोलने भी लगे, चलने भी लगे और आज ऐसी परिस्थिति है लाठी की भी जरूरत नहीं, केवल सूप लेते थे। छह महीने कंप्लीट होने के बाद उनको सब्जी शुरू करवाने वाले हैं हम, उबली हुई सब्जी। जैसे यहाँ पे डाइट दिया जाता है ठीक वैसा ही डाइट आपको फॉलो, वो पेशेंट ठीक हो गए। अब उनको हम पहले उबली हुई सब्जी शुरू करवाएंगे। यानी आपको भी डेढ़ महीने के बाद जब आपका डाइट शुरू होगा तब आप सूप, तीन दिन आप सूप पे शाम को पाँच छः बजे आप गरम एक सूप ले लीजिए, उसमें आप कोई वेजिटेबल के साथ केवल उसमें टमाटर और करेला और भिंडी, ये तीन चीज मत उबालना, पालक को भी मत उबालना।
पालक आपको डालनी है तो ये उबालने के बाद जब आप गैस बंद कर दो, उसमें आप धोई हुई पालक डाल के केवल ढक्कन बंद कर दो, गैस चालू मत रखना, उसकी भाप में ही पालक हो जाएगी। ज़्यादातर हो सके ना तो भाजियों को केवल भाप में स्टीम किया जाता है, उसको उबाला नहीं जाता है। तो पालक कच्ची खाते हैं, यानी कि अब ये जो जूस पीते हैं ग्रीन जूस, उसमें अपनी पथरी टूटती है। यानी कि किसी को भी स्टोन का प्रॉब्लम हो तो स्टोन टूट जाता है, लेकिन पालक को जब उबाल के खाते हैं, जस्ट लाइक पालक पनीर, हाँ आप लोग खाते हो पालक की सब्जी, अगर आप उसको ज़्यादा उबाल के खाते हो तो जिसको तकलीफ है, जिनको तकलीफ नहीं है उनको कुछ नहीं होने वाला है, लेकिन जिनको बार-बार स्टोन बन रहा है उनका स्टोन दोबारा बन भी सकता है, क्योंकि उबली हुई पालक से किसी-किसी को स्टोन रिक्रिएट होता है, ऐसा हमें अनुभव मिला है। तो आप पालक को ज़्यादा मत उबालना, केवल स्टीम में डाल देना। कोई भी सूप पियो, पेट भर के पीना, क्योंकि अब सूप ही आपका खुराक है। फिर आहिस्ता आहिस्ता आप उबली हुई सब्जी, तीन दिन सूप पिया, फिर आप तीन दिन के बाद उबली हुई सब्जी, सूप और सब्जी जो चालू किया है उसमें प्लस प्लस करते जाना है। सूप लिया, फिर उबली हुई सब्जी ली, अब आपको वो सेट हो गया, फिर आप मूंग का पानी लीजिए। छिलके वाले मूंग आते हैं ना, हरे मूंग, उसको आप सुबह में उठ के पहले भिगा दीजिए और शाम को उसको उसका पानी निकाल के और अच्छे से धो के फिर उसको आप उबाल दीजिए। उसको उबाल के, क्योंकि भिगाए हुए मूंग है ना, तो अब आस, आपको उसको शायद कुकर में सीटी भी नहीं लगानी पड़ेगी, ऐसे ही उबल जाते हैं। वो मूंग का पानी पिए। फिर मूंग के पानी के बाद आप अंदर थोड़े से मूंग जाने दें दूसरे दिन, और तीसरे दिन पानी वाले ढीले-ढीले मूंग खाए। उसमें हल्का सा सेंधा नमक डाल सकते हैं, एक पीस लहसुन भी आप घीस के डाल सकते हैं, क्योंकि ये पल्सिस है, किसी को गैस होने की संभावना है। तो आप उसको उबालते वक्त या तो चुटकी भर अजवाइन डाल दे, अदरक डाल सकते हैं, या लहसुन की एक कली, जो भी आपको ठीक लगे आप डाल सकते हो। और आप ऐसे पतले मूंग एक कटोरी खा लीजिए।
ये सूप, उबली हुई सब्जी और ये मूंग। अब आपका डाइट सेट हो गया, क्योंकि अब आपको पेट में, आप आहिस्ता आहिस्ता आगे जा रहे हो, अब आपको पेट में दर्द भी नहीं होगा। फिर आप ये मूंग के बाद अब आप पतली सी खिचड़ी, vegetable khichdi, oats, vegetable oats, vegetable pohe, ऐसी चीजें खा सकते हैं। फिर आप स्टीम की हुई चीजें, यानी कि इडली, ढोकला विथ सांभार, क्योंकि सांभार में दाल कम वेजिटेबल ज़्यादा होते हैं, उसमें तुअर दाल मत डालना, मूंग का या मूंग की दाल का सांभार बनाना। तो अब आपको आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ आप जब एक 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 चीज अंदर आप एक, जैसे कि आज आपने कुछ लिया, आज आपने कुछ लिया, कुछ नई नई चीजें लेते जाओगे, दस दिन में आपका रूटीन डाइट आ जाएगा। ध्यान रहे, रूटीन डाइट आने में जिन्होंने 45 डेज किए हैं उनको करीबन 15 से 20 दिन या 21 दिन लगेंगे, लेकिन जिन्होंने कम दिन 21 दिन किए हैं उनका हफ्ते 10 दिन में रूटीन डाइट आ जाता है। और वो रूटीन डाइट, सूप, सब्जी और ये सब जो आइटम हम बोल रहे हैं, ये आप ले रहे हैं, इसके दौरान आपको कभी पेट में दर्द हो तो आप जो चीज आज आपने खाई है वो कल मत लेना, दो दिन के बाद लेना, तो आहिस्ता आहिस्ता सेट हो जाएगा। हो सके तो सातवें दिन, यानी कि छह दिन खाए पिए, हर सातवें दिन जो भी जिस भी भगवान को मानते हो उस दिन आपको उपवास रखना है, रसाहार फलाहार। हफ्ते में एक दिन हमने कहा था ना कि आपको उपवास रखना होगा। जब भी आप ये डाइट शुरू कर रहे हो, आपको पेट में भारीपन लगे, ग्रीन जूस तो चालू ही है, शाम के वक्त आप भोजन कर रहे हो और फिर भी आपको भारीपन लगे तो आप एनिमा का उपयोग कर सकते हैं। अगर आपको जरूरत नहीं है एनिमा की तो कोई बात नहीं, तो फिर अब आपका आहार ही आपका औषध है, आपको एनिमा की जरूरत ना हो तो आप नहीं लोगे तो भी चलेगा, लेकिन भारीपन रहे तो आप एक बार जरूर एनिमा कर लेना। आंवले लोगे तो आपको ज्यादातर जरूरत नहीं पड़ेगी, दिन में दो तीन जूस पी लोगे ना तो आपको जरूरत नहीं पड़ेगी आ, कोई भी एनिमा की या और किसी की। लेकिन वो जूस रेचक होने चाहिए, यानी कि ग्रीन जूस तो होना ही चाहिए।
अब आप अपने रूटीन डाइट पे आ गए। अगर आप स्वस्थ है, बिल्कुल निरोग है और यंग है, तो आप जैसे कि नेचुरोपैथी फॉलो घर में कर सकते हैं। यानी कि आपकी उम्र समझो 30 साल या 30 साल के अंदर है, तो छोटे हैं, आपको और कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपने केवल डिटॉक्स किया है बॉडी को। तो आप अगर चाहो तो एक टाइम कच्चा एक टाइम पक्का भी कर सकते हैं, और नहीं रहा जाता है तो आप सुबह से लेके दोपहर तक, जैसे आपको यहाँ पे डाइट दिया जाता है ना, वैसे आप कर सकते हैं। ये गुलाब सर के प्रोटोकॉल के अनुसार, यानी कि सुबह में जिनको नहीं रहा जाता, अभी तो काढ़ा सबका छूट गया है, लेकिन अगर घर पे जाके आपको आवश्यकता है तो आप पी भी सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपका एकाहार पूरा हो गया। फिर आवश्यकता है तो आप काढ़ा पी सकते हैं, लेकिन जरूरत नहीं है तो मत लीजिए, अब आपकी मर्जी। उसके बाद आप हो सके तो 12-1 बजे तक जूस, फ्रूट और सलाद ले, गरम नाश्ता ना करें। पोहा, इडली जो खाते हैं ना सुबह में गरम गरम, वो ना खाए, केवल अल्कलाइन फूड ले। अल्कलाइन यानी जूस, फ्रूट, सलाद। अगर आप एक्सरसाइज करते हो तो जूस की जरूरत पड़ेगी, नींबू पानी की जरूरत पड़ेगी। और यंग बच्चे होते हैं तो केला वगैरह भी खाते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, जिम जाते हैं, तो वो ये सब खाते हैं, फ्रूट्स और सैलेड और जूसेस। उनको हम ये नहीं बोलते कि आप उपवास करो, क्योंकि वो एक्सरसाइज कर रहे हैं, वो पसीना गिरा रहे हैं। आप अगर पसीना गिराते हो तो आपको भी नींबू पानी या जूस की आवश्यकता होगी, क्योंकि जो एक्सरसाइज करते हैं उनको पता है। जीवन में अगर अपने आप को फिट रखना है और खाने पीने के साथ भी हमको खुद को ठीक रखना है, तो सम्यक आहार, सम्यक निंद्रा और सम्यक व्यायाम, तीनों की आवश्यकता है। योग प्राणायाम अपने शरीर के लिए बहुत अच्छे हैं। योग से कई रोग जाते हैं। तो ये आहार के साथ जब आप योग का भी समन्वय करते हो तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आपके बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी, हमारे ऋषि मुनि भी योग करते थे और निरोग रहते थे, तो आप भी योग कर सकते हो। लेकिन अगर आपको कोई दर्द है और आपको जबरदस्ती योग, कोई ऐसा कोई आसन है जो आप कर नहीं पाते हो, तो जबरदस्ती नहीं, आपसे जैसा हो पाए उतने योग प्राणायाम करते हैं तो हम आजीवन निरोग रह सकते हैं। साथ में नेचुरोपैथी का अगर हम भोजन करते हैं तो आपके जीवन में कभी भी कोई भी दवाई नहीं आएगी। केवल आप करके देखिए। यहाँ के जो भी डॉक्टर्स हैं, यंग है, तो दोनों टाइम भोजन करते हैं, लेकिन नेचुरोपैथी वाला डाइट लेते हैं। तो आप भी अगर यंग हो और आपसे नहीं रहा जाता है तो आप ऐसा कीजिए कि 12-1 बजे तक रहो और 1 बजे के बाद पहले आप प्लेट भर के सलाद खाएं, यानी कि कम से कम 400-500 ग्राम सलाद खा जाए। विविध ककड़ी, टमाटर, गाजर, बीटरूट, मूली, जो भी मिलता है मार्केट में, जो भी मिलता है और आपको जो भी अच्छा लगता है, सलाद प्लेट भर के खाए। पहले खाने की थाली नहीं आनी चाहिए। पहले सलाद खा लिया, फिर आपने चम्मच से सब्जी खा ली, थोड़ी उबली हुई। यंग है वो अंकुरित उबला हुआ ले सकते हैं, प्रोटीन सैलेड, क्योंकि यंग लोग जब एक्सरसाइज करते हैं तो उनको प्रोटीन की आवश्यकता होती है। 40 के बाद कठोर यानी कि पल्सिस पचना बहुत भारी होता है, यानी कि मात्रा कम कर दे। हम ये नहीं कहते कि आप अंकुरित बिल्कुल मत खाओ, क्योंकि जो भी बेचारे उम्रवान है उनको थोड़ी सी दांतों की प्रॉब्लम रहती है, चबाने की प्रॉब्लम। अच्छा आइडिया, उसकी चटनी बना लो, जो भी आप ग्रीन चटनी बनाते हो। और अगर आपको ऐसा डॉक्टर ने कहा है कि आपको अभी प्रोटीन की आवश्यकता है और आपको कुछ गोली दे रहे हैं, तो वो गोली नहीं लेनी है। अंकुरित मूंग, अंकुरित अल्फाल्फा, ये दोनों चीज आप ग्रीन चटनी में डाल दो, एक एक चम्मच, कहाँ ज्यादा डालना है। आज मूंग डाले, एक दिन अंकुरित लो, एक दिन वेजिटेबल लो। ज्यादा अंकुरित बुजुर्ग के लिए अच्छे नहीं है, क्योंकि उनकी पाचन शक्ति मंद हो जाती है। जब सरकार रिटायर करती है ना, उसके बाद, यानी 60 के बाद।
चालीस से लेके साठ तक आप रोजाना थोड़ा अंकुरित सह पाते हो, लेकिन जिनको यूरिक एसिड है वो नहीं लेंगे, न कोई दालें, न कोई अंकुरित, न कोई पल्सिस, क्योंकि यूरिक एसिड इससे बढ़ता है। तो जिनको भी यूरिक एसिड की प्रॉब्लम है वो ग्रीन जूस जब बनाते हैं ना, उसमें उनको जितना ताज़ा जूस, यानी कि वो दो गिलास पीने वाले हैं, तो वो दो गिलास जूस में एक आलू डाल दे। आलू, कच्चा आलू होता है ना जो अपन सब्जी बनाते हैं आलू की, वो आलू, पोटैटो, लेकिन ध्यान रहे छिलके के सहित। अच्छा वाला आलू देखिए, पानी में उस मीडियम साइज, उसको आप पानी में थोड़ा डुबा के भिगा के छोड़ दीजिए आधा घंटा एक घंटा, अच्छे से उसको वॉश कर ले और फिर उसको काट के ग्रीन जूस के अंदर डाल के उसको घुमा के उसका जूस पी ले। जितना ताज़ा पीना है उतने में ही डालना, आलू वाला जूस रखना मत। बाकी का ग्रीन जूस आपका बचता है तो आप रख दीजिए और आप दोबारा भी पी सकते हैं। नहीं, खराब नहीं हो जाएगा। अगर गर्मी का मौसम है तो आप उसको फ्रीज में रख सकते हैं, लेकिन आप हो सके तो शाम तक उसको फिनिश कर दीजिए, क्योंकि अब हमारे घर पे जो मेहमान आते हैं उनकी आगता स्वागता, उनका वेलकम ड्रिंक आपका ग्रीन जूस यानी कि गोलगप्पे का पानी वो रहेगा। अब आपको अपने मेहमानों के लिए घर में दूध खरीदने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हम जहर पीते नहीं हैं और हम जहर पिलाते नहीं हैं। अतिथि देवो भव, याद रखना। जो भी अतिथि आते हैं ना, वो आपके देव है, और उसको आते ही चाय का पूछ के उनको ये जहर मत देना, क्योंकि आपको ये जहर का ज्ञान हो चुका है। तो अब आप कोई भी आए तो चाय कॉफी नहीं पूछोगे, कौन सा जूस लाऊं। पहले ग्रीन जूस से ही उनकी सरबराह करना, क्योंकि पी के रिलैक्स हो जाए और हाश बोले, वो होता है वेलकम ड्रिंक.
और उनको बस हो जाए कि बस मजा आ गया। तो जूस भी ऐसा ही बनाना जैसा यहाँ पे बनता है, कैसा मस्त बनता है। कल कई लोग हमें बोल रहे थे कि यहाँ पे ना हमें ग्रीन जूस बहुत अच्छा लगता है, हमसे घर पे ऐसा नहीं बनता है। मत घबराइए, आखिरी दिन रेसिपी सेशन होता है, आपको सब चीज यहाँ पे लाके सुचिता जी या वर्षा जी आपको सिखाएँगे। यहाँ से आपको पूरा डॉक्टर बना के भेजा जाएगा। वो आपको किचन में बता देंगे, क्योंकि ये दो-दो बार एक ही बात को कहना अच्छी बात नहीं है। वक्त जाता है ना, और हमारे पास वक्त कम है। तो आप किचन में भी जाओगे तो भी आपको बता देंगे और पता चल जाएगा। सच कहे तो देखने से ज्यादा पता चलता है, वो सीधा माइंड में उतर जाता है। सब कहते हैं हमें यहाँ का ग्रीन जूस बहुत अच्छा लगता है, हमें ऐसा लगता है कि बस वो ही पीते जाए, है ना, और पेट भी अच्छे से साफ होता है। उसका भाव है, जो बना रहे हैं ना, उनका भाव है कि जो भी आए पिए और स्वस्थ होए। आपको भी अब घर जाके ऐसा ग्रीन जूस बना के अपने फ्रीज में थोड़ा ज्यादा बनाने का, 1 लीटर जितना, और आपके यहाँ जितने मेहमान आते हो और सबको जो भी आए थोड़ा-थोड़ा सबको टेस्ट करवाने का। बाकी भले आप गुड़ नींबू का पानी या नींबू शहद का पानी अदरक डाल के कैसा भी आप आगता स्वागता नारियल पानी से किसी से भी कीजिए, चाय कॉफी मत पिलाइए, मैसेज गलत जाता है। तो आपका अतिथि आपके यहाँ आके बीमार नहीं होना चाहिए, उसका पेट साफ होना चाहिए। तो जब भी आप ये पिलाते हो तब उसका रोग भी जाएगा। अब उसके बाद जब आप आगे बढ़ते हो, यानी कि हमने कहा कि यूरिक एसिड वाले अंकुरित और ये पल्सिस नहीं लेंगे, लेकिन बाकी सब लोग जैसे कि मूंग की दाल, छिलके वाली दाल, पतली दाल बना के बुजुर्ग लोग भी खाने में ले सकते हैं। मूंग की दाल पचने में हल्की होती है। बच्चों को दाल का पानी, जब छोटे-छोटे बच्चे होते हैं ना, तब हम उसको दाल का पानी शुरू करते हैं। जैसे कि 6 महीने का बच्चा हो जाए फिर हम उसको दाल का पानी शुरू करते हैं। तो दाल के पानी में भी बहुत पावर होता है, जो हम बच्चों को दे सकते हैं ना, वो बुजुर्ग को भी दे सकते हैं, क्योंकि बच्चे और बूढ़े दोनों सेम है। संत जी ने कहा है, बच्चे, बूढ़े और बीमार।
ये तीनों की अवस्था सेम है। तो बच्चे, बूढ़े और बीमार है परमेश्वर के यार, करो जी जान से इनकी सेवा, पाओगे लुक पर लोक परलोक में सुख अपार। भावना से इनकी सेवा करो। यहाँ पे जितने भी लोग हैं, जितने भी लोग यानी कि भाऊ जी के अंडर में जो भी काम कर रहे हैं, आपने सबके संस्कार देखे हैं? केवल मुस्कुराहट होती है, क्योंकि भाऊ जी ने सबको एक ही मंत्र सिखाया है, मानव सेवा ही माधव सेवा है। और ये मंत्र से ये सभी लोग भाऊ जी का इतना आदर करते हैं, इतना आदर करते हैं, समझो हम भी उतना आदर करते हैं कि हम जितना परमात्मा को पूजते हैं ना, उतना ही भाऊ जी को पूजते हैं, क्योंकि वही हमारी प्रेरणा मूर्ति है। हमारे गुरुदेव पूज्य चौहान साहब, वो भी हमारी प्रेरणा मूर्ति है। हम उनकी भी उतनी ही पूजा करते हैं जिन्होंने हमें नया जीवन दिया। तो परमात्मा के स्वरूप में भगवान हमें कोई ना कोई दे देता है कि जिनकी हम पूजा सच में दिल से करते हैं। तो जब हमें हमारा डाइट जब हम लेते हैं तो बच्चों को अगर हम दाल का पानी देते हैं तो बुजुर्ग को भी आप दाल का पानी दे सकते हैं। फिर जब उनको हजम होता है तो आप उनको पतली दाल भी दे सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे मूंग की दाल और मूंग उत्तम में उत्तम होते हैं, पचने में भी और अ, सबको खाने में भी। जो यंग है वो दोपहर को पहले सब्जी खा ले, दाल की कटोरी पी ले और फिर उनकी भूख के आवश्यकता के अनुसार रोटी खा सकते हैं। हो सके वहां तक एक ही धान ले तो अच्छा है, यानी कि चावल और रोटी एक साथ ना ले। एकदम यंग है जो बहुत एक्सरसाइज करते हैं और बच्चे हैं तो आप सब कुछ साथ में भी खिला सकते हैं, लेकिन हो सके तो रोटी आप ज्वार की, बाजरे की, मिलेट्स की, यानी उसमें थोड़े थोड़ा रागी का आटा मिला के, थोड़ा सा मिलाना, अकेली रागी नहीं, क्योंकि अकेली रागी कॉन्स्टिपेशन करती है, भारी पड़ती है, तो अकेली रागी का उपयोग ना करें। बच्चों को भी जब छोटे-छोटे होते हैं तब हम उनको रागी की सुखड़ी भी बना के खिला सकते हैं, लेकिन उसमें मिक्स आटा होता है। अगर आपको ऑर्गेनिक गेहूं मिलते हैं तो आप उसका थोड़ा सा मोटा आटा रख के, जैसे यहाँ पे रोटी दी जाती है ना, उसमें ओट्स, चना सब कुछ मिला के एक हेल्दी रोटी बनाई जाती है। तो वैसी रोटी आप अपने बच्चों को दे सकते हैं। उसका आटा भी यहाँ पे मिलता है हेल्थ स्टोर में। हेल्थ स्टोर में केवल हेल्दी चीज़ें मिलती है। आप एक बार ज़रूर जाना, पूरी हेल्थ मिलती है। उसका नाम ही हेल्थ स्टोर है। यहाँ की सारी चीज़ें आप खा सकते हैं। एक आहार दौरान नहीं, अभी नहीं, हमें कहना पड़ता है, लेकिन आप सब क्या है कि वरना हमने छूट दे दी तो यहाँ से सीधे वहीं चले जाएंगे कि भाई छूट दे दी। हाँ, अभी तो आपको बच्चों की तरह संभालना पड़ता है, तो एक आहार में नहीं खा सकते हैं। अब आप बच्चों को फुल मील दे सकते हैं, लेकिन मैदे की आइटम ना दे। बच्चों को मैदे की आइटम ना दे, यानी कि बिस्किट, ब्रेड, पाव, टोस्ट, ये सब हटा दे। बाहर के तले भुने नाश्ते बच्चों को ना दे। आप भी ना खाए। बुजुर्ग लोग जिनको दांतों की तकलीफ है, चबा नहीं सकते हैं, तो उनको आप यहाँ पे जैसे पतली खिचड़ी वेजिटेबल वाली बना के देते हैं, वो आप खिलाइए। पतले चावल, लेकिन ध्यान रहे वेजिटेबल सेवेंटी परसेंट और थर्टी परसेंट अनाज और दालें। ये छोटों के लिए जो उम्र में कम है। जो बड़े हैं उनके लिए सेवेंटी से एटी परसेंट हरी सब्जियां। सब्जियों का उपयोग ज़्यादा करें। रोटी का आटा भी बनाए, जैसे बाजरे की रोटी बनानी है, ज्वार की रोटी बनानी है, तो आप वेजिटेबल के पल्प से आटा बनाए, अपने बच्चों के लिए भी और बुजुर्ग के लिए भी। तो उतना तो वेजिटेबल ज़्यादा जाएगा और आटा कम जाएगा, गाढ़ा पल्प। जैसे कि जिसकी भी सीज़न है आपके घर में जो भी अवेलेबल है, कभी लौकी, लौकी तो ज़्यादातर सबके घरों में रहती है, इतनी लौकी ले लीजिए, उसको अच्छे से धो लीजिए और उसको टुकड़े करके चटनी जार में डाल दीजिए, मिक्सी के चटनी जार में। आपको जैसा भी अच्छा लगता है उसमें एक लहसुन, जरा सा अदरक, अगर आपको नमक ना खाओ तो ज़्यादा अच्छा है, और अगर आपको नमक चाहिए तो जरा सा सेंधा नमक चुटकी भर डाल दीजिए और जरा सा पानी दो चम्मच डाल के उसका पेस्ट बना लीजिए। और उसी पेस्ट से उसमें जितना आटा मिले आप मिला के उसकी रोटी बना लीजिए, पराठा बना लीजिए, आपको जो भी अच्छा लगे। तो वो एक हेल्दी रोटी बन जाएगी और आपके बुजुर्ग भी खाएंगे ना तो उनको कॉन्स्टिपेशन नहीं होगा।
एक बेटी को बुजुर्ग का ध्यान बहुत रखना है कि हमारे बुजुर्ग, उनको अस्पताल न जाना पड़े, पिछली उम्र में उनको दवा खाने के चक्कर न काटने पड़े। इसीलिए बेटियों को ज्ञान दिया जाता है। नेचुरोपैथी पढ़ाने के लिए हम क्यों बोलते हैं? आपकी बेटी कैसी भी अफसर बन जाए, भले आईएएस अधिकारी बन जाए, लेकिन उसके पति को या उसको अगर शुगर आ गई तो वो पद, वो प्रतिष्ठा, वो पैसा क्या काम का, जबकि आप परमात्मा ने दिए हुए फल ही नहीं खा सकते। तो सर्वप्रथम आप कोई भी डिग्री लेने जाओ, लेकिन आपकी प्रथम डिग्री अपने से शुरू होती है कि अपना स्वास्थ्य का पहले ध्यान रखो, फिर आप कोई भी पढ़ाई करो। पढ़ाई के साथ साथ खान पान का ज्ञान हर बच्चे को देना है, क्या सही है क्या गलत है। अगर आप बच्चे को बचपन से ये ज्ञान जो भाऊजी अपनी स्कूलों में दे रहे हैं वैसा आप नहीं दोगे तो आपके बच्चे आपके कंट्रोल में नहीं रहेंगे और वो पिज़्ज़ा बर्गर खुल के खाएंगे बड़े होके। हमें उससे बचाना है। इसीलिए अगर आप कहोगे तो आपके पुत्र या पौत्र जो भी हो या पौत्री जो भी हो, उनको भी आप छुट्टियों में, मई महीने में तो छुट्टी होती है, तो आप वैकेशन में एक वैकेशन बैच, आप गुलाब सर को जैसा कहोगे वैसा मैनेज करेंगे। यंगस्टर को लेके आइए, उनको जरूरत है, आपके बच्चों को जरूरत है। आप तो इधर से समझ के जाओगे, लेकिन आप जब घर पे जाके अपने बच्चों को बोलोगे कि बेटा ऐसा नहीं खाना है, बेटा ऐसा नहीं खाना है, तो वो थोड़े ना आपकी सुनने वाले हैं। बोले पिताजी आप तो कहीं भी जाके और आप तो हमें कुछ भी बोलो, तो क्या हम बंद कर देंगे खाना? इसीलिए हम कहते हैं कि यंगस्टर का प्रवचन भी अलग रहेगा, उसमें तो भाऊजी भी देंगे प्रवचन, क्योंकि भाऊजी यंगस्टर की प्रेरणा मूर्ति है। कितनी बालिकाओं को संभालते हैं। आज बालिकाओं देखा छुट्टियों में भी घर जाना नहीं चाहती है। कब? जब ये पिता की तरह इतना प्यार देते हैं कि बालिकाओं को माँ उनका घर याद नहीं आता है। इतना प्यार देते हैं भाऊजी। तो सब लोग, हीरू भाऊजी और बाकी सब जो भी है कर्मचारी, सब इतना प्यार देते हैं, तब बच्चों को घर की याद नहीं आती है। तो बच्चों को खिला पिला के हम सेमिनार करेंगे, लेकिन आप अपने यंगस्टर बच्चों को भेजिए।
जिनको ये रास्ता दिखाने की जरूरत है, क्योंकि हमारी धरोहर अगर बीमार हुई तो 2025 तक WHO ने कहा है कि हर व्यक्ति डायबिटीज लेके पैदा होगा। ये आज आप देख रहे हैं कि हर घर में डायबिटीज और हर कुटुंब में कैंसर है और कैंसर का रेशियो इस तरह से फैल रहा है कि बेचारे को कुछ नहीं होता है, केवल रूटीन चेकअप के लिए जाते हैं और बोलते हैं बायोप्सी करवाओ और सीधा बोल देते हैं कि आपको तो कैंसर है, जबकि बेचारों ने कुछ भी बाहर का नहीं खाया है, केवल चाय की आदत उनको भारी पड़ जाती है। घर का खाना खाते हैं लेकिन चाय की आदत भारी पड़ जाती है, क्योंकि आज का दूध इतना विषैला आता है, पैकेट में पैक दूध इतना विषैला आता है कि ये दूध से ही कैंसर जैसी बीमारी आ जाती है। तो हम नहीं चाहते कि हमारे बच्चों को, हमारी धरोहर को ये ब्लड प्रेशर, ये डायबिटीज या कैसी भी बीमारी हमारे बच्चे को आए। तो आप यंगस्टर को ले आइए परिवार के साथ। अगर आपके बहू बेटे यंग है तो आपको इधर हम उनको वैसा ही भोजन देंगे कि उनको भूख का एहसास नहीं होने देंगे। उनको एकाहार की कोई जरूरत नहीं है, वो कहाँ बीमार है, उनको तो केवल ज्ञान की जरूरत है। तो वैसा सेमिनार करवाएंगे, ज्ञान और खाने पीने वाला। आप को संभालिए, उनको सिखाइए, खान पान के साथ संस्कार, वो भी तो जरूरी है। अब हम आगे बढ़ते हैं कि जो रोगी है वो घर पे जाके कैसा डाइट फॉलो करेंगे। यंग की बात मैंने बताई, सब लोग चलती गाड़ी में मत बैठ जाना कि अब तो हम दो टाइम खाएंगे। हाँ, अगर आप रोगी है तो आप दोपहर का भोजन ना लीजिए। आपको कोई भी रोग है, यानी कि बॉडी पेन है, नी रिप्लेसमेंट कहा है, बैक पेन है, कुछ भी है, तो आप एक टाइम रॉ, एक टाइम पकवा। जिसको हम कच्चा कहते हैं वो सच में कच्चा नहीं है, सूरज की गर्मी से पका हुआ है, तभी तो मार्केट में आता है। वो कच्चा नहीं है, वो तो परमात्मा ने पकाया है। चूल्हे पे आप जितना पकाते हो ना, उसके सत्व तत्व बिल्कुल नष्ट हो जाते हैं। ये तो हमें पक्व भोजन का व्यसन है, आज तक हमने वही खाया है और उसी से हमें संतुष्टि मिलती है। इसीलिए हमारे गुरुजी ने मध्यम मार्ग बताया।
कि आप एक टाइम कच्चा और एक टाइम पक्का खाइए, यानी कि जो शुगर पेशेंट है वो शुगर चला जाने के बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता एक टाइम कच्चा और एक टाइम पक्का फॉलो करेगा तो ही उसकी शुगर की दवाइयाँ जीवन भर उसके जीवन में नहीं आएगी, वरना दोनों टाइम भोजन करोगे तो वापस आएगी। एक टाइम भोजन जब भी आप करते हो तब आप रोगी से निरोगी हुए हैं और हमेशा निरोगी रहना है तो खाने में 70 से 80% वेजिटेबल और 20 से यानी कि 70% आप वेजिटेबल लेते हो तो 25% अनाज दालें लेना, 5% पेट खाली रखना यानी भूख से एक रोटी कम खाना, थोड़ा सा कम खाना ताकि आपको वायु की तकलीफ ना हो। उम्रवान को वायु की तकलीफ ज़्यादा रहती है, कुछ भी खाते हैं तो वायु बन जाता है। तो आप भूख से थोड़ा सा कम खाओगे तो आपको वायु नहीं बनेगा, क्योंकि अब उसको जगह मिल रही है ऊपर नीचे होने की, तो आपको वायु नहीं होगा। अजवाइन और जीरे का पानी, इसका सेवन आप कर सकते हो, जैसा आपको यहाँ पे रात को दिया जाता है ना, वो आप अजवाइन और जीरा, जीरा ज़्यादा अजवाइन कम, एक चम्मच जीरा है तो 1/4 अजवाइन, एक चुटकी भर अजवाइन, एक लीटर पानी में सुबह उठ के अच्छे से धो के बोतल में या छोटी मटकी में किसी में भी आप भिगा के रख दीजिए। और जब भी आपको प्यास लगे और आपको गैस्ट्रिक ट्रबल ज़्यादा रहती है, डकार ज़्यादा आते हैं, तो आप थोड़ा वो पानी पीजिए और वो पानी से संतुष्टि नहीं होती है, फिर आप सादा पानी पीजिए। आ, हाँ, हम तो केवल भिगा के लेते हैं। फिर आपको अगर ऐसा लगे कि ठंड का मौसम है और आपको कुछ गर्म पीना है तो आप उबाल के भी ले सकते हैं, उसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन अभी ये गर्मी का मौसम आ रहा है तो आप ऐसे भी ले सकते हैं। आपकी अजवाइन से बॉडी पेन भी चला जाता है। लहसुन और अजवाइन, ऐसी अदरक, ये सब ऐसा मेडिसिनल डाइट है कि इससे आपका बॉडी पेन चला जाता है। ये जो ऑर्गेनिक अंगूर है वो हमारा आरबीसी बढ़ाता है, यानी कि रेड ब्लड सेल वो कम हो जाते हैं ना, तभी यानी कि हमारा हीमोग्लोबिन डाउन होता है, रेड ब्लड सेल हमारे कम होते हैं, तभी तो हमारी इम्यूनिटी कम होती है। तो जिनके भी रेड ब्लड सेल कम हो, ये ऑर्गेनिक अंगूर का एकाहार उनका रेड ब्लड सेल का लेवल भी बढ़ा देता है, हार्मोन भी बैलेंस कर देता है।
जिनके भी हार्मोन इम्बैलेंस हो, आप जब तक अंगूर मिले अंगूर पे रहिए, ऑर्गेनिक अंगूर पे आपके हार्मोन बिल्कुल सेट हो जाएंगे। आपको कैसी भी समस्या हो, सारी समस्याएं चली जाएगी। गायनेक प्रॉब्लम में ये बहुत काम करते हैं। जैसे कि किसी को एक्सेस ब्लीडिंग होता हो बच्चियों को, वो कंट्रोल में आ जाएगा। किसी को ब्लीडिंग ही नहीं होता है, टैबलेट लेके पीरियड में होना पड़ता है बच्चियों को, वो भी चला जाएगा, तीन महीने में सेट होगा। आहिस्ता आहिस्ता उसकी साइकिल ठीक सेट हो जाएगी और रेगुलर 28 दिन की साइकिल आ जाएगी। इसमें काफी गुण है। आप अपने बच्चों को, जब आप एकाहार करते हो तो आप अपने बच्चों को भी ये अंगूर जरूर खिलाना। ऐसा नहीं कि ये एक बॉक्स आपके लिए ही है, घर वाले सबको परोसना है। भले अंगूर थोड़े ज्यादा लेने पड़े, सच्चा खाएंगे तो अच्छा पाएंगे। हम अगर हमारे घर में जितना हो सके उतना ऑर्गेनिक अपने बच्चों को खिलाएंगे तो आपके घर में ज्यादातर बीमारी नहीं आएंगी। आप देखिए, सिक्किम में कोरोना का प्रभाव नहीं था, दोनों टाइम पकवा ही खाते थे, फिर भी कोरोना का प्रभाव नहीं था। कारण है पेस्टिसाइड्स की प्रतिबंध। वहां पे पेस्टिसाइड पे प्रतिबंध है, किसी भी चीज में पेस्टिसाइड्स नहीं छिड़के जाते हैं, तो सिक्किम में कोरोना नहीं आया था और ना ही लोग ज्यादा बीमार होते हैं, जैसे कि केरला में कम बीमार होते हैं। अब तो सब जगह पे पेस्टिसाइड्स का राज चलने लगा है। लेकिन पंजाब सबसे ज्यादा पेस्टिसाइड्स यूज कर यूज करता है। तो देखिए, कैंसर के सबसे ज्यादा केस पंजाब में है। वहां पे एक स्पेशल ट्रेन चलती है, कैंसर स्पेशल ट्रेन, यानी उसका नाम ही कैंसर ट्रेन है। वहां पे पेस्टिसाइड्स बहुत छिड़के जाते हैं। हम चाहे फिटकरी के पानी में धुल दे सब्जियों को या किसी भी चीज को, लेकिन ये जो पेस्टिसाइड्स जो अंदर चले गए हैं उसको हम कैसे निकालेंगे? इसलिए हो सके तो आप किचन गार्डन, यानी कि अपने घर में अगर आता है तो आप ऑर्गेनिक फार्मिंग करें।
क्योंकि अब हमें ऑर्गेनिक की ज़रूरत है अगर हमें हमारी धरोहर को बचाना है तो। ज़्यादातर लोगों को इस कैंप में जो आए हैं उनकी तो वाड़ियाँ हैं, आप ऑर्गेनिक फार्मिंग कर सकते हो और अपनों को बांट सकते हो। आपकी आधी बीमारी ऐसे ही चली जाएगी। हम ये नहीं कहते हैं कि आप बिल्कुल अपक्व पे ही पूरा जीवन रहो, कोई ही विरला होगा जो रह पाएगा, सब लोग नहीं रह पाते हैं। तो पक्व भोजन भी आपको जैसे इधर आईपीडी में जैसे देते हैं ना भोजन और बीमार लोगों को ठीक करते हैं, वैसा भोजन आप अपने बुजुर्ग को दे सकते हो, उसमें कोई हर्ज नहीं है। तेल मिर्ची हटा दो तो एसिडिटी होगी ही नहीं। और बुजुर्ग है, चबाने का प्रॉब्लम है, तो जूस के साथ साथ आप ऐसा दे सकते हैं, लेकिन एक टाइम कच्चा और एक टाइम पक्का, रोगी से निरोग होने के बाद, यानी कि 80% अल्कलाइन फूड और 20% एसिडिक फूड। एसिडिक यानी पक्व भोजन। पक्व भोजन जो भी आप ले रहे हो, हम कहते हैं कि उसी से एसिडिटी होती है, ऐसा नहीं है। अगर यहाँ जैसा भोजन है तो कुछ भी नहीं होता है, लेकिन हम जो तेल मसाले ज़्यादा डालते हैं, इतना भून भून के टमाटर लेते हैं सभी चीज़ों में, ग्रेवी बनाते हैं, और पंजाबी सब्जी, उसमें तो क्या टमाटर भूनते हो। ये टमाटर गर्म नहीं किए जाते हैं। आपको अगर सूप भी पीना है ना, तो टमाटर को मत उबालिए, बाकी सब चीज़ों को उबाल दे और टमाटर को कच्चा ही क्रश कर ले और ऊपर से डाल दे सूप में। स्वाद में भी अच्छा लगेगा और टमाटर उबलेगा उबलेगा भी नहीं, क्योंकि उबला हुआ टमाटर एसिडिक हो जाता है, तेजाब। जैसे ही आप उसको गर्म करते हो उबाल उबाल के, फिर आप जहाँ पे हार्पिक यूज़ करते हो ना, जहाँ पे क्षार होता है घर में, पानी वाली जगह पे, आप वो टमाटर का सूप डाल देना, आपका क्षार बिना हार्पिक के चला जाएगा। उबला हुआ टमाटर हार्पिक है और आप अपने बच्चों को पराठे के साथ केचप खिलाते हो। ये केचप, ये उबला हुआ टमाटर, इसी से ही सोराइसिस, स्किन डिसीज, यानी कि सोराइसिस, एक्जिमा, कोई भी स्किन डिसीज, अकारण बालों का सफ़ेद होना, आंखों में नंबर आना, खुजली का प्रॉब्लम, वाइट दाग जो नहीं स्किन पे होते हैं, वाइट दाग, ये सब का कारण आर्थराइटिस, जकड़ जाना, ये सब उबले हुए टमाटर की देन है।
टमाटर का सूप बनाते हैं तो उसमें बॉईल ही करते हैं, that is the soup, और अपन बहुत अच्छा मानते हैं उसको। पालक को बॉईल करके सूप बनाते हैं।
ये गलत है, इसीलिए तो हम कहते हैं कि आप अपनी बहू रानी को लेके आइए, क्योंकि ये सब उसको सीखना है। अब आपको, आपकी तो निवृत्ति है, आपको तो टेबल पे जो मिले वो खाना है। हम कहते हैं ना कि यंगस्टर की जरूरत है इधर, वो आपका खान पान बनाते हैं, उनको सुधारने की जरूरत है। तो ये कल हम मांस स्पेशल लेंगे, ये तो ये आज बोले इसलिए हमने नहीं लिया। मांस स्पेशल में काफी कुछ आ जाएगा, हम सारा कवर कर लेंगे कि आपको पूरे परिवार को क्या भोजन कैसे बनाना है। कल हम सब कुछ विधि आपको सिखा देंगे, मेडिसिनल डाइट भी सिखा देंगे कि क्या कैसे लेना है, क्या उपयोग करना है, बच्चे को कैसे भोजन बना के खिलाना है, सब कुछ सिखाएँगे। ऐसा नहीं है कि बच्चों को भी भूखा मारना है, ऐसा नहीं कहते हम। प्रेग्नेंट लेडी और बच्चे, यंगस्टर, उनको हम भूखा नहीं मारते हैं, दोनों टाइम भोजन देते हैं। लेकिन एक मेडिसिन की तरह कि आपके बच्चे को कभी भी बीपी डायबिटीज ना आए, इसके लिए हम पूरा डाइट बताएँगे। तो जब भी आप अपने घर में ये 80 और 20 वाला रेशियो करते हैं तो दिन भर आप जूस, फ्रूट्स और सैलेड लीजिए और शाम में आप एक वक्त पक्व भोजन ले लीजिए। उसमें भी आप अगर मिलेट्स का उपयोग करते हो, श्री धान्य का, तो समझिए आपका कैंसर भी वापस नहीं आएगा। क्योंकि हमने कैंसर पेशेंट में ये परिणाम पाया है मिलेट से। जो डॉक्टर खादरवली यूट्यूब पे सर्च करना, सब कुछ आपको मिल जाएगा। हमारे जो जेसिका बेन पटेल यूएसए से आए थे हमारे कैंप में, काफी महीने हो चुके, अब तो उनका कैंसर कब का रिमूव हो चुका। उनको ब्रेस्ट कैंसर था, 6 एम एम और 9 एम एम दो गठान थी, और जब डिटेक्ट हुआ तब उनका समझो पहला ही स्टेज था, और सीधे वो उन फोन किए और वहीं पे न्यू जर्सी में ही उन्होंने सीधा रसाहार और फलाहार शुरू किया, और वहां पे घर वाले लोग नहीं करने देते थे, तो वो इंडिया आ गए उनके घर पे, और उन्होंने वहां पे आके तपश्चर्या शुरू की। लेकिन तपश्चर्या में हमें किसी के सहारे की जरूरत पड़ती है, क्योंकि हम जब तपश्चर्या करते हैं ना, तब कभी हमारा ऐसा होता है कि जब भी बॉडी डिटॉक्स होता है ना, तो थोड़ी सी वीकनेस फील होती है बॉडी में, तो तब कोई करके देने वाला चाहिए, वरना हम गलत भोजन कर लेते हैं। तो पति को तो पत्नी कर देती है, लेकिन पत्नी को कौन कर दे?
पत्नी को मुश्किल होती है, उसको बाई चाहिए, सर्वेंट चाहिए, बहू चाहिए या बेटी चाहिए, कोई चाहिए जो उसको बना के दे। फिर वो जब थोड़े कुछ दिनों में ठीक हो जाएगी, उसका डिटॉक्स अंदर से हो जाएगा, फिर उसमें फिर से वही ताकत, उससे भी दुगनी ताकत आ जाएगी। लेकिन उन दिनों में जरूरत पड़ती है हमें, तब हमें कोई बना के परोसने वाला चाहिए। तब आप जब ये डाइट लेते हो अपक्व यानी कि जूसिस, तो ये जूसिस से, रस से जिंदगी रसीली हो जाती है। और वो जै, जैसिका बेन आए, फिर उन्होंने हमें फोन किया, वो आनंद में थे, बोले कि हम अपने इतने बड़े बंगले में अकेले हैं, उसको मैनेज करना, भले बाई आती है लेकिन उसको ग्रीन जूस बनाना नहीं आता है, अब हम क्या करें? हमने कहा आप हमारे यहाँ चले आओ या भोपाल चले जाओ, जहाँ आपको सुविधा मिले आप वहाँ चले जाओ। बोले अभी तो हम निर्जल करना चाहते हैं। हमने बोला तुरंत नहीं। फिर वो हमारे सेमिनार में आए, लगातार जिनसे नहीं हो सकता है लगातार आप सेमिनार कर सकते हैं, कहीं भी भोपाल में कीजिए या जहां भी चलता है, लेकिन आपको सही आहार मिलना चाहिए। वो जैसिका बेन ने लगातार 5 कैंप किए, बीच-बीच में घर, फिर से कैंप, बीच-बीच में घर, फिर से कैंप, 5 कैंप किए। उसमें 2 नवरात्रि भी आई और चैत्र नवरात्रि उन्होंने 7 दिन निर्जल उपवास, 6 एम एम की गठान गायब, 6 दिन लगातार उन्होंने निर्जल उपवास किए, 6 एम एम की गठान गायब। फिर उनको ऐसा लगा कि इससे मेरा रिजल्ट अच्छा आ रहा है। फिर उन्होंने कुछ दिन फिर से, अ, सेमिनार किया मातर में जो हम करते हैं वहीं पे। बोले सेमिनार में हमारी तपश्चर्या हो जाती है। हमने बोला कोई बात नहीं, आप इधर आके रहो। और फिर उन्होंने किचन में भी वो कितना हमें काम करवाती थी, मुझसे भी ज्यादा, मैं तो लेक्चर में चली जाती थी, किचन में वो सारा संभालती थी। तो उन्होंने शीशम के पत्तों का जूस, बिजोरा का जूस, बेलपत्र का जूस, ये सब अलग-अलग मेडिसिनल जूस वो लेती थी। और कांचनार के पत्तों का जूस। फिर उसने एक साथ 10 से 11 दिन का, 11वें दिन शाम को छोड़ा, निर्जल उपवास किए, 9 एम एम की गठान गायब। निर्जल में कितनी ताकत है, दोनों गठान गायब। जब उसने अपना अल्ट्रासाउंड करवाया।
और जब दोबारा उसने चेक एक जगह पे नहीं, पाँच जगह पे करवाया, अहमदाबाद में भी करवाया, बम्बई में भी करवाया, यूएस जाके भी करवाया, उसने तीन चार जगह पे यहाँ पे और बाकी तीन जगह पे यूएस में उसने सारी अपना चेकअप करवाया, उसका कैंसर नहीं आया। फिर हमने उनको आहिस्ता आहिस्ता मिलेट शुरू करवाए, शाम को सूप, सब्जी, उसके बाद मिलेट्स। मिलेट्स की सारी आइटम बनती है, इडली, डोसा, ढोकला, हांडवा, रोटी, पराठा, सब कुछ। लेकिन रोटी पराठे में मज़ा नहीं आता है, बहुत मेहनत है उसमें। इससे अच्छा है उसका पुलाव, उपमा, खिचड़ी कुछ भी बना के खा लो। तो वो मिलेट उसने शुरू किए, उसको भी अब काफ़ी महीने हो चुके। उसके बाद तो उन्होंने कई शादियाँ अटेंड की, लेकिन अभी भी उनका कैंसर नहीं आ रहा है। लेकिन दिन में वो बिल्कुल रॉ ही फॉलो करते हैं, बिल्कुल रॉ, यानी सुबह का Fasting, फास्ट और एनिमा का भी प्रयोग करते हैं। लहसुन, अदरक, प्याज वो नहीं खाते थे, लहसुन और प्याज, लेकिन मेडिसिन की तरह वो, क्योंकि वो स्वामीनारायण धर्म अपनाते थे तो वो नहीं खाते थे, लेकिन अब वही उनका मेडिसिन हो गया। तो बोले जब मेडिसिन में खाते हैं तो क्यों ना डायरेक्ट ले ले। उन्होंने डायरेक्ट उसका प्रयोग कुछ दिनों के लिए किया, अभी नहीं खाते हैं, तो उनका कैंसर भी चला गया। तो कैंसर पेशेंट को घबरा-, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है कि डॉक्टर ने जवाब दे दिया है, भगवान ने नहीं दिया है। आप श्रद्धा से ये सिस्टम कीजिए और आगे बढ़िए, लेकिन संयम से बढ़ना, पूछ के बढ़ना, तो आपका रोग कभी भी रिवर्स नहीं होगा। ठीक है, आज पाँच मिनट ज़्यादा ले जी ले लिए, सॉरी, माफ़ी चाहते हैं। तो आज का सत्र यहाँ तक। हमसे बोलने में कोई भी गलती हुई हो, हमारे बोलने से किसी के दिल को कोई ठेस पहुँची हो, तो हम हृदय से माफ़ी चाहते हैं। सबको प्रणाम, हरिओम।
हमारी आदरणीय दीदी के लिए जोरदार तालियाँ, अभिनंदन। दीदी बोलना चालू करती हैं, कब बोलना खत्म करती हैं, टाइम कैसे निकल जाता है पता ही नहीं चलता है, है कि नहीं है? अब ऐसा लग रहा है कि कल आखिरी दिन है तो पूरी जानकारी कैसे मिलेगी? कितने लोगों को लग रहा है ऐसा? सबको लग रहा है। तो माँ स्पेशल एक दिन कर देते हैं और एक दिन जो प्रोडक्ट्स का है वो कर देते हैं, तो एक सेशन और बढ़ा देते हैं दीदी का।
तो कल सुबह का सेशन है। आज शाम को नहीं, आज हाँ? हाँ, आ गए ना। आज शाम का नहीं, आज शाम का रेसिपी सेशन है, अगर वो मिस हो गया तो फिर सबका मिस हो जाएगा ना, तो वो भी ज़रूरी है। तो अ, कल सुबह का रहेगा और परसों सुबह का रहेगा। हाँ, रिकॉर्डिंग भी है, रिकॉर्डिंग है, वो आपको ज़ूम लिंक मिल जाएगा, उसमें सारी चीज़ों का मिल जाएगा। तो कल का सेशन और परसों का सेशन, परसों का सेशन वैसे नहीं था दीदी का, पर एक सेशन और बढ़ा दे रहे हैं क्योंकि दो टॉपिक्स इकट्ठे आ रहे हैं ना दीदी का। Thank you, thank you, thank you.
सब हमसे कंटाले नहीं है?
<laughs>
<laughs> हाँ, हम तो घबरा रहे थे भाई ज्यादा।
हम।